ये मेरा पहला DIY है, जिसे मैंने दिवाली की पुरानी वेस्ट माला की हेल्प से बनाया है। पहले मैंने इस माला के फूल और पत्ते अलग-अलग कर लिए हैं। एक पुरानी टहनी लेकर उसे ग्रीन एक्रेलिक कलर से पेंट कर दिया है। इस टहनी के सभी जॉइंट्स पर पहले पत्ता, उसके ऊपर फूल ग्लूगन या फेविकॉल की हेल्प से चिपका दिया है। देखिए इस तरह एक नो कॉस्ट DIY सुंदर सा बनकर तैयार हो गया है। वेस्ट कार्डबोर्ड से कुछ इस तरह ट्री बनाने के लिए शेप्स कट करेंगे। फिर इन पर ग्लू लगाकर पेपर चिपका देंगे ताकि एक इवन सरफेस मिल जाए। अब इन पीसेस को कंबाइन करेंगे। इस प्रकार एक ट्री शेप मिल जाएगा। अब इसे ब्लैक एक्रेलिक कलर से पेंट कर देंगे। ये मेरे पास कुछ पैकिंग शीट्स पड़ी हैं, इन्हें इस प्रकार लीव्स शेप में कट करेंगे। कुछ डिफरेंट कलर्स में लीव्स कट करेंगे। इन सभी लीव्स को इस प्रकार ट्री पर चिपका देंगे। देखिए मेरा एक और ज़ीरो कॉस्ट खूबसूरत सा DIY बनकर तैयार है। इसे मैंने डायरेक्ट वॉल पर लगा दिया है, जो कि मेरी वॉल को बहुत खूबसूरत बना रहा है। इसकी झिलमिलाती हुई पत्तियाँ बड़ी ही प्यारी लग रही हैं। इसे आप भी बनाइए। ये DIY मैंने एक वेस्ट पुराने इनविटेशन कार्ड को यूज़ करके बनाया है। ये मेरे पास कुछ पिक्चर्स रखे हुए हैं, जिन्हें मैंने कलेक्ट करके रखा हुआ था, जो कि मुझे बहुत पसंद है। इन पिक्चर्स को बस मैंने कार्ड के साइज़ के अकॉर्डिंग काट लिया है और इन्हें सफाई से काट के ऊपर चिपका दिया है। और ये लीजिए मेरा एक और नो कॉस्ट ब्यूटीफुल सा DIY बनकर तैयार है। मेरा नेक्स्ट DIY paper माशी से बनाई प्लेट पर है। इसे मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया है। ये मेरे पास कुछ ग्लिटरिंग पड़ी हैं। इसे मैंने पूजा की चुनरी की लेस से कट किया है।
इसे मैंने प्लेट के किनारे किनारे ग्लू की हेल्प से चिपका दिया है। अब मैं इस पर कुछ पैटर्न बनाकर पेंट कर रही हूँ। इसके पेंट्स मैंने वाइट वॉशिंग में यूज़ किए जाने वाले प्लास्टिक पेंट में कुछ एक्रेलिक कलर्स मिलाकर तैयार किए हैं। इन्हीं की हेल्प से मैंने इसे पेंट किया है। और बीच में जो आप छोटे-छोटे मैरून फ्लावर्स देख रहे हैं, उन्हें बनाने के लिए मैंने ऊपर यूज़ की हुई पैकिंग शीट्स को कट करके मैंने ये छोटे-छोटे फ्लावर्स बनाए हैं। और इस प्रकार मेरा एक और खूबसूरत सा नो कॉस्ट DIY बनकर तैयार है। इन्हें आप भी बनाइए और अपने घर की शोभा बढ़ाइए।